हेलो एवरीवन, मैं आपके साथ मनोज वर्मा एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि धन की एपीआई कैसे लेते हैं और उसे NextLevelBot के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं। अगर आप ट्रेडिंग व्यू से, चार्टिंग से, ऑटोमेशन ट्रेडिंग करना चाहते हो तो ये किस तरीके से करोगे। तो अभी रात के एक बजे हैं और इस टाइम तो ऑर्डर प्लेस होंगे नहीं, पर क्या प्रोसेसर है और किस तरीके से काम होता है वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये फर्स्ट वीडियो जिसके अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि एपीआई कैसे कनेक्ट करते हैं। सेकंड वीडियो के अंदर आप देख सक पाओगे कि ट्रेडिंग व्यू से ऑर्डर वगैरह कैसे डालते हैं, ये बता दूंगा। तो अभी आपको फर्स्ट स्टेप में एपीआई एक्सेस लेना बताता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो अभी आप हमारे साथ धन की वेबसाइट पे हो, आपको यहाँ आना है, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको धन का कुछ इस तरीके का पेज दिखेगा। जैसे आपको इस तरीके का पेज दिखेगा आपको प्रोफाइल में आना है और प्रोफाइल में आके माय प्रोफाइल ऑन धन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आप माय प्रोफाइल पे पहुंच जाओगे। इधर आपको क्या करना है, आपको धन, ये लिखा है ना Dhanhq trading API access, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे आप इधर होगे, आपको इधर से स्विच करना है एक्सेस टोकन पे, ध्यान रखना। तो जैसे आप यहाँ स्विच करोगे तो आपको क्या करना है, जनरेट ए न्यू टोकन पे क्लिक करना है, क्रिएट पे, और यहाँ कुछ भी नाम डाल देना। मैं नाम डाल देता हूँ डेमो। और यहाँ टोकन वैलिडिटी, तो जैसे और ब्रोकर होते हैं वो आपको टोकन नहीं देते, वो आपको एपीआई की और सीक्रेट की देते हैं और उससे आपका टोकन जनरेट होता है और आपको डेली टोकन जनरेट करना होता है। पर ये क्या है कि आपको खुद ही टोकन जनरेट करके दे रहे हैं। बाय डिफ़ॉल्ट इनकी वैलिडिटी ट्वेंटी फोर आवर है और आ, आप तीस दिन तक इसे चला सकते हो। अगर आप तीस दिन सेलेक्ट कर देते हो, थर्टी डे, आपको थर्टी डे के बाद दोबारा रीजनरेट करना पड़ेगा और हमारे प्लेटफॉर्म में डालना पड़ेगा क्योंकि वो एक्सपायर हो जाएगा। तो आप थर्टी डे करके जनरेट कर लेना टोकन। टोकन जनरेट होने के बाद कुछ इस तरीके का शो होगा, आपको कॉपी पे क्लिक करके कॉपी हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करना वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको जाना है NextLevelBot वेबसाइट पे, मैं होम पेज पे ले, ले चलता हूँ आपको। ये हमारी वेबसाइट है। यहाँ जाने के बाद आपको डैशबोर्ड पे जाना है, लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड पे जाना, मैं डैशबोर्ड पे ले चलता हूँ। यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में दिखेगा एपीआई क्रेडेंशियल, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर मेरे पास बहुत सारी एपीआई दिख रही है आपको, जो मैंने पहले से ऐड कर रखी है पर आपके पास नहीं होगी। तो आपको क्या करना है, आपको ऐड एपीआई पे क्लिक करना है। तो आप जैसे ही ऐड एपीआई पे क्लिक करोगे यहाँ पर आपको फाइंड करना है Dhanhq। तो जैसे ये रहा Dhanhq, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक नाम डालना है एज अ रेफरेंस के लिए, मैं डाल देता हूँ डेमो। उसके बाद आपने जो एक्सेस टोकन मिला था उसे डालना है और एक्सेस टोकन के बाद आपको यहाँ फ़ोन नंबर डालना है। फ़ोन नंबर में आप एक बात को ध्यान रखिएगा कि दस नंबरों का आप अपना फ़ोन नंबर डालोगे, आगे जीरो नहीं लगाओगे, प्लस नाइन वन नहीं लगाओगे और कोई स्पेस नहीं लगाओगे, बस आपको दस नंबर का अपना फ़ोन नंबर डाल देना है। उसके बाद सेव कर लेना। सेव करने के बाद आपके आपको बैक का बटन दिखेगा, इस बैक के बटन पे क्लिक करना।
और ये मैं ऑल एपीआई पे हूँ, मैं अपनी धन एपीआई पे आ जाता हूँ। तो धन एपीआई पे आओगे तो आपको इस तरीके की आपकी धन एपीआई दिख जाएगी। जब आप आओगे, फिर से मैं रिमाइंड कर रहा हूँ ये एपीआई ऑ की ऑफ, अगर आप ऑर्डर डालोगे तो आपके ब्रोकर पे नहीं जाएंगे। तो सबसे पहले आपको इसे इनेबल करना है, मैंने इनेबल कर ली। अब कई लोग यहाँ पर एक चीज़ पूछते हैं, बहुत बार पूछते हैं कि वो इस पे जो जिनके पास मल्टी एपीआई है, उनके पास फैमिली की एपीआई, फ्रेंड की एपीआई, क्या वो कैसे करेंगे? तो उन्हें कुछ नहीं करना, उनको भी अपनी मल्टी एपीआई ऐड कर देनी। सपोज मानो आपके पास पांच अकाउंट है, पांच अकाउंट की एपीआई, तो पांचों को इसी प्रोसेस से ऐड कर देना। जो ऑर्डर आप डालोगे वही ऑर्डर आपके उन जिनके भी एपीआई उनके अकाउंट में लगेंगे। तो ये क्लियर हो गया। अगर आपको क्वांटिटी चेंज करनी हो तो मल्टीप्लायर का यूज कर सकते हो, और कई वीडियो में मैंने इसका जिक्र भी करा है। तो हम यहाँ क्लियर करते हैं कि आपने एपीआई कनेक्ट कर ली। अब एपीआई कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सेंटेक्स बनानी है। सेंटेक्स बनाने के लिए बता देता हूँ, होम पेज पे चलते हैं, डैशबोर्ड पे चलते हैं। यहाँ देखोगे टूल एंड हेल्प, यहाँ पर आपको दो पेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। एक है सेंटेक्स जनरेटर, दूसरा है ब्रोकर सिंबल। हम दोनों पेजों को वन बाय वन खोल लेते हैं, एक खोला और ये दूसरा दूसरा खोला, दोनों पेज हमने खोल लिए। और अगर आप देखोगे ये रहा हमारा सेंटेक्स जनरेटर, यहाँ पर आपको धन फाइंड करना है, Dhanhq आ गए और यहाँ पर कई तरह के ऑर्डर दिए हैं। तो जैसे ब्रैकेट और कवर ऑर्डर तो अभी तक हमने बनाए नहीं, इसमें बनाएंगे, बट ये बेसिक ऑर्डर बना दिए जो भी हमारी प्लेटफॉर्म पे चलते हुए आ रहे थे, आप उनका यूज़ कर सकते हो। और टीपीएसएल वाले ऑर्डर भी हम इसमें लगा देंगे जो फेक मैनेजमेंट है इस हफ्ते के अंदर अंदर। तो अभी के लिए जो मोस्टली लोग यूज़ करते हैं वो फुल्ली एल्गो यूज़ करते हैं, और जो ऑप्शन में काम कर रहे होते हैं ऑटो स्ट्राइक प्राइस यूज़ करते हैं। तो मैं एक फुल्ली एल्गो का ऑर्डर बना के आपको दिखा देता हूँ। आपको क्या करना है, फुल्ली एल्गो पे जाना है और रेगुलर क्लिक करना है, यहाँ पर सिंबल डालना है। अब सिंबल के अंदर ये कॉन्सेप्ट आता है कि ये सिंबल मिलेगा कैसे। अभी तो एज ए रेफरेंस के लिए यहाँ पर एक सिंबल है, तो जो मैंने दूसरा पेज खुलवाया था ना आपसे, आपको इस पेज को खोलना है, यहाँ पर जाना है ग्लोबल सिंबल में। अब अगर मानो सपोज आपको बैंक निफ्टी का किसी का सिंबल चाहिए तो आप यहाँ पर सर्च मारोगे बैंक निफ्टी, और जो नेक्स्ट एक्सपायरी है 19 जनवरी की है, तो मैं यहाँ डाल देता हूँ तेईस एक उन्नीस, मतलब ये इनका फॉर्मेट है ग्लोबल सिंबल का। तो ये देखो जो नेक्स्ट एक्सपायरी उसके सिंबल आने लग गए। इसी तरीके से आपको अगर एसबीआई में ट्रेड करनी है और आपको पता नहीं एसबीआई के आगे पीछे क्या लगेगा, तो आप एसबीआई EQ डालोगे तो ये सर्च होके आ गया। तो ये फॉर्मेट है कि आपको अगर सिंबल नहीं पता, एक्सिस बैंक वगैरह वगैरह, तो आप यहाँ से फाइंड कर सकते हो। तो अभी के लिए हम चलते हैं सेंटेक्स पेज पे। सेंटेक्स पेज पे आने के बाद मैंने सिंबल डाल दिया था जो एज अ रेफरेंस एग्जांपल में दिया था। एनएससी सेलेक्ट करना है, क्वांटिटी वन करना है, बाय करना है एंड मिक्स मार्केट ऑर्डर करना है। ये टीपीएसएल वाला ऑर्डर इस वीक में मैं ऐड करवा दूंगा, फिर ये चालू हो जाएगा। इंट्राडे करना और जनरेट करना। जनरेट करने के बाद आपके पास सेंटेक्स पेज कुछ इस तरीके से आएगा। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक कॉपी है, एक सेव सेंटेक्स है। तो अगर आप कॉपी करोगे तो आप ट्रेडिंग व्यू से चार्टिंग, ट्रेडिंग व्यू या आप किसी अगर कोडर हो, पोस्टमैन, टेलीग्राम वगैरह जहाँ से भी ऑर्डर डालना चाहते हो, ये जेसन फॉर्मेट को डालोगे चले जाएगा।
और सेव सेंटेक्स करोगे तो आप हमारे प्लेटफॉर्म से ऑर्डर लगा के कंफर्म कर सकते हो कि आपके ऑर्डर जा रहे हैं नहीं। तो आप इस पे सेव पे क्लिक करोगे, सेव हो जाएगा। मेरे पास पहले से सेव है तो मैं डैशबोर्ड पे चलता हूँ। यहाँ जाने के बाद यहाँ पर आपको डैशबोर्ड पे दिखेगा फ्यूचर, फीचर एंड लॉग, आप इस पर क्लिक करोगे एंड ऑर्डर टेबल पे आओगे। ऑर्डर टेबल के अंदर ये सेंटेक्स पहले से सेव है, आप देख सकते हो ये धन का मैंने सेव कर रखा है पहले से। और अगर आप यहाँ टाइम डालोगे तो इस टाइम पे ऑटोमेटिक रन हो जाएगा। तो अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, पहले आपको इसे ऑन करना होता है, इसे ऑन करा और हिट बटन पे क्लिक कर दिया। जैसे हिट बटन पे क्लिक करूंगा, ये देखो order successful place, successfully, successfully hit आ रहा था, तो ये ऑर्डर हिट हो गया होगा। पर धन के अंदर क्या है, सेम ज़ेरोधा और फायर्स की तरह है कि ये भी ऑर्डर को दिखाता नहीं है। अगर आप आफ्टर मार्केट ऑर्डर डालते हो, जब मार्केट बंद हो गई, तो यहाँ पर कोई भी रिजेक्ट वगैरह कुछ भी नहीं दिखाएगा कि आपका ऑर्डर लग गया नहीं लग गया। तो इसके लिए अगर मेरे को देखना है तो मेरे को देखने के लिए क्या करना पड़ेगा, फीचर एंड लॉग में आके, ट्रेड लॉग में आके आपको दिखा देता हूँ। ट्रेड लॉग में गया और ये लास्ट सेंटेक्स जो मैंने ट्रिगर करा है, यहाँ टाइम आ रहा है, तो रात के दो बज के छत्तीस मिनट हो रहे हैं। और अगर मैं आई बटन पे क्लिक करूँगा तो लेटेस्ट ऑर्डर है, तो यहाँ पर देखो ये लिखा हुआ आ रहा है, इन्होंने जो रिस्पॉन्स दिया है वो लिखा है कि भाई मार्केट अभी क्लोज है, ठीक है, मार्केट is close, और अभी मार्केट बंद है मुझे भी पता है, तो मतलब ऑर्डर जा रहा था पर इस वजह से नहीं गया। तो I hope आपको पता चल गया हो ऑर्डर कैसे जाता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं प्रॉपर बता दूंगा ट्रेडिंग व्यू से ऑर्डर कैसे डालना है। वैसे अभी आपको एक थोड़ी सी झलक दिखा देता हूँ। ट्रेडिंग व्यू पे जाना है और ट्रेडिंग व्यू पे जाने के बाद आपका जो भी इंडिकेटर है उस पर बाय सेल के अलर्ट्स बनाने हैं। अलर्ट्स बनाने के बाद बाय अलर्ट्स में फुल्ली एल्गो का बाय डाल देना, सेल अलर्ट्स में फुल्ली एल्गो का सेल डाल देना, तो आपकी कंटिन्यू ट्रेडिंग होती रहेगी। फिर भी मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दूंगा। Thank you for watching this video and bye.